एक बार फिर से वेलकम करता हूँ आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे हम लोग बात करते हैं बिजनेस मैनेजमेंट के बारे में, सेल्स एंड Operations प्लानिंग के बारे में, Supply Chain के बारे में। सो, आज हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, risk in international business. So मेरा नाम कुमार विंस है और मैं एक Supply Chain प्रोफेशनल हूँ और मैं आप लोगों से कनेक्टेड रहता हूँ to talk on different topics of business management और सिंपली से बिजनेस, राइट। एक बहुत, अ, अ, फेमस सेइंग है बिजनेस के केस में या किसी भी केस में आप बोल लीजिए, the biggest risk is not taking any risk. अगर आप रिस्क नहीं ले रहे हैं वो सबसे बड़ा रिस्क है। और एक दूसरी कहावत यह है कि if you don't invest in risk management it doesn't matter what business you are, it's a risky business. So आप जो भी काम कर रहे हैं, अगर आप Risk Management में इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं तो आपका वो बिजनेस, वो काम हमेशा ही रिस्की रहेगा, राइट। सो आज हम टॉपिक, अ, बहुत, अ, मैंने ये सोच समझ के टॉपिक लिया है और इस टॉपिक पे हम डिटेल में बात करेंगे। international business के मैटर पे रिस्क कितने तरह के हो सकते हैं, क्या-क्या पोटेंशियल रिस्क हो सकते हैं। और मैं पहले ही बता दूँ कि जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, हमारे रिस्क का जो दायरा है, जो एरिया है, ये इससे बाहर भी हो सकता है, because business environment change हो रहा है, बिजनेस के तरीके चेंज हो रहे हैं, कंट्रीज के पॉलिसी चेंज हो रहे हैं, कंपनीज के पॉलिसी चेंज हो रहे हैं, तो रिस्क भी डिफरेंट काइंड्स की आ सकते हैं। बट मोर और लेस जो पोटेंशियल रिस्क हो सकते हैं और जो उनको मिटिगेट करने के लिए जो प्रॉपर मेजर्स हो सकते हैं, उसके बारे में आज हम बात करेंगे, राइट। तो आइए देखते हैं। पहला रिस्क जो मैंने लिया है वो है पॉलिटिकल रिस्क, राइट। ये सबसे खतरनाक वाला रिस्क है, सबसे सिग्निफिकेंट रिस्क है international business के मामले में। क्यों हो सकता है ये? गवर्नमेंट की पॉलिसी चेंज हो सकती है, उनके रेगुलेशंस, उनके लॉज चेंज हो सकते हैं, किसी ने, आ, दूसरे कंट्री के इंपोर्ट्स पर रेस्ट्रिक्शन लगा दिया, किसी का टैक्सेशन लॉ चेंज हो गया, ठीक है, कहीं पे एसेट्स का नेशनलाइजेशन हो सकता है, एक्सप्रोप्रिएशन हो सकता है प्रॉपर्टी का, राइट। तो मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग केस आपके साथ डिस्कस करूँगा, ओके। एक्सप्रोप्रिएशन क्या होता है पहले इसका मतलब समझ लेते हैं। एक्सप्रोप्रिएशन होता है, आप एक कोई भी एक कंट्री एक एक्शन लेती है, आ, या कोई भी एक स्टेट एक एक्शन लेता है जो किसी ओनर का प्रॉपर्टी, राइट, वो अपने कब्जे में ले लेती है। किसके लिए? पब्लिक यूज के लिए। दैट इज एक्सप्रोप्रिएशन। उसका मोटा मोटा मीनिंग ये होता है, राइट। आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, अ, केस के बारे में बात करेंगे, क्योंकि एक तो होता है कि चलो भाई हमने, अ, एक थ्योरी समझ ली, वो बात अलग है, बट अगर आप इन चीज़ों को किसी स्टोरी से रिलेट करके देखेंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा और आप रिलेट कर सकते हैं कि आपके साथ भी अगर वो सिचुएशन हो तो क्या या उस सिचुएशन को कैसा अवॉइड कर सकते हैं। सो, ये कहानी है, देखिए 1922 में एक कंपनी बनी थी, राइट। उस कंपनी का नाम था वाईपीएफ। वाईपीएफ ये कंपनी बनी थी 1922 में। So just ignore my handwriting, I know it's very pathetic. अगर हाफ एन आवर के बाद मैं इसे देखूँ तो शायद मुझे भी पढ़ने में दिक्कत होगी, बट मैं साथ साथ बोलते जा रहा हूँ and you can note it down. So 1922 में अर्जेंटीना में एक कंपनी बनी थी, उसका नाम था वाईपीएफ। और इसे बनाया किसने था? इसे बनाया था मिस्टर रिगोएन ने। रिगोएन उस समय वहां के प्रेसिडेंट हुआ करते थे, राइट। सो मिस्टर रिगोएन ने वहां पे एक कंपनी बनाई थी वाईपीएफ। ओके, ये कंपनी अच्छे तरीके से चल रही थी, बट गड़बड़ी कहां से स्टार्ट हुई? 1970s और 80s में इस कंपनी को बहुत लॉस होना स्टार्ट हुआ, राइट। अब जब कंपनी लॉस में आने लगी तो कुछ तो एक्शन लेना था इसके ऊपर, क्या करना है? तो 1993 में क्या हुआ, वहां के प्रेसिडेंट थे मिस्टर मेमेन, सॉरी उनका प्रॉपर नाम था मेनेम, not मेमेन, मेनेम, इनका नाम था मेनेम, राइट, कार्लोस मेनेम। इन्होंने बोला कि चलो भाई कंपनी लॉस में जा रही है, ये 93 की बात है, कंपनी लॉस में जा रही है, हम इसको प्राइवेटाइज कर देते हैं। प्राइवेटाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ, इतनी बड़ी कंपनी थी, प्रोसेस में टाइम लगता है। 99 में जाकर फाइनली एक स्पेन की कंपनी थी, उसका नाम था रैप्सोल। मैं कलर चेंज करता हूं, अदरवाइज मुश्किल होगा फिर, राइट। सो उस कंपनी का नाम था रैप्सोल। ये कहाँ की कंपनी थी? ये स्पेन की कंपनी थी। स्पेन की कंपनी रैप्सोल ने 98% जो शेयर था वाईपीएफ का वो खरीद लिया और कंपनी का नाम हो गया रैप्सोल वाईपीएफ। सो वाईपीएफ से अब बन गई ये कंपनी रैप्सोल वाईपीएफ। तो इस कंपनी का काम क्या था? <clears throat> ये कंपनी बेसिकली ऑयल एक्सप्लोर करती थी, ऑयल एक्सप्लोरेशन में ये कंपनी लगी हुई थी। ये ज़मीन से ऑयल निकालते थे, प्रोसेस करके और उसको सेल करते थे। अच्छा, एक मैं बैकग्राउंड दे दूं आपको कि अर्जेंटीना नेचुरल रिसोर्सेज के मामले में बहुत ही रिच कंट्री है और ये कंट्री हमेशा से, मतलब जब तक एक नई कहानी स्टार्ट होती है, ये कंट्री हमेशा से नेचुरल रिसोर्सेज को, एनर्जी के मामले में बात कर रहा हूं मैं, हमेशा Export करने में आगे रहती थी। मतलब इस कंपनी का जो स्टेटस था वो नेट एक्सपोर्टर थी ये कंपनी। कब तक? मैं 87 से लेके 2000, 1987 से लेके 2011 तक की बात कर रहा हूं। ये कंपनी नेट एक्सपोर्टर थी। गड़बड़ी ये स्टार्ट हुई 2011 में, जब इस कंपनी का trade balance, energy trade balance राइट, निगेटिव हो गया। मतलब कंट्री को फाइनली एनर्जी इंपोर्ट करनी पड़ रही थी दूसरे कंट्री से। तो वहाँ की एक प्रेसिडेंट थी उस समय, कर्शनर, उनका नाम था, मैं चेंज करता हूँ कलर, उनका नाम था कर्शनर। हालाँकि बाद में इनकी भी एक और स्टोरी है, कभी बात करेंगे उसके बारे में। तो कर्शनर ने बोला कि ये जो हमारा ट्रेड इम्बैलेंस जो क्रिएट हुआ है ये रैप्सोल वाईपीएफ की वजह से हुआ है। इन्होंने जितने भी डिविडेंड्स थे उसका एक ह्यूज कंपोनेंट ओवरसीज इन्वेस्टर्स को दे दिया, यानी अर्जेंटीना का पैसा कंट्री से बाहर जा रहा है। इनका ब्लेम ये था। इनका दूसरा ब्लेम ये था कि आप ऑयल एक्सप्लोरेशन में कम इन्वेस्ट कर रहे हो अर्जेंटीना में, तो हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं आ रही है, ऑयल प्रॉपर तरीके से एक्सप्लोर नहीं हो रहा है, अगर हो रहा है तो क्वांटिटी बहुत कम हो जा रही है, तो हम Export नहीं कर पा रहे हैं। ट्रैक स्टार्ट हुआ कब? 2012। 2012 फिफ्थ मई को प्रेसिडेंट कर्शनर ने एक लॉ पास किया, जिसके बाद रैप्सोल वाईपीएफ वहाँ की एक नेशनलाइज कंपनी हो गई। अब इसके ऊपर रैप्सोल का कोई हक नहीं रहा। अभी जो मैं बात कर रहा था कि कंपनी को कैसे कंट्री अपने अंडर में कर लेती है, तो ये उसका एक जीता जाता एग्जाम्पल है, <clears throat> right. तो आपको पता होना चाहिए कि कैसे कंट्री में आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, वहाँ पे इन्वेस्ट करना सही है या नहीं है, क्या हमारे साथ भी ऐसा हो सकता है। क्योंकि वो कंपनी बहुत बड़ी थी, उनको लॉस भी काफ़ी बड़ा हुआ, बट आप जिस लेवल पे भी काम कर रहे हैं, अगर छोटी कंपनी है, आप <clears throat> इनिशियली एक छोटे एंटरप्रेन्योरशिप से आप स्टार्ट कर रहे हैं अपनी अपनी कंपनी दूसरे कंट्री में, तो भी इस तरह के सिचुएशन आ सकते हैं, ठीक है। और देखते हैं, आप एक रिसेंट केस ले लीजिए, मैं ये 2023 की बात कर रहा हूँ। <clears throat> मार्च 2023 में यूएस ने ईरान पे सैंक्शन लगाया। हालाँकि ये कई राउंड ऑफ सैंक्शंस लगा चुके हैं यूएस वाले ईरान पे, बट एक फ्रेश सैंक्शन इंपोज किया गया था और इनको बोला गया था कि इस कंट्री का मतलब ईरान का जो ऑयल एंड पेट्रोकेमिकल सेल है, इसको हमें डिस्करेज करना है, राइट। तो <clears throat> और इन्होंने ये भी बोला कि ठीक है, अभी ईरान से जो भी बिजनेस करेगा, जो भी कंट्री बिजनेस करेगा या जो भी कंट्री हमें लगेगा कि ईरान के पेट्रोकेमिकल बिजनेस को, ऑयल बिजनेस को इंकरेज कर रही है, बढ़ावा दे रही है, हम उसके ऊपर भी सैंक्शन लगाएँगे। इसमें वियतनाम की कंपनी के ऊपर सैंक्शन लगा, चाइना की दो कंपनीज थी उसके ऊपर सैंक्शन लगा, दो ईरान की खुद की कंपनी थी उनके ऊपर सैंक्शन लगा, यूएई में एक कंपनी थी उनके ऊपर सैंक्शन लगा। क्या उनके ऊपर एक्यूजेशन क्या था? उनको ये इस मामले में एक्यूज किया गया कि आप जो सेल हो रहा है ईरान के पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स का, उसमें आप इन्वॉल्व हो या उसको आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, आप उसमें इन्वॉल्व हो, right. So Iranian oil and petrochemicals को, बिजनेस को आप इंकरेज कर रहे हो, <coughs> राइट। और भी बहुत सारे केसेस थे, जैसे आप एप्पल का केस ले लीजिए।
एप्पल ने 2016 में बहुत बड़ा इशू फेस किया था चाइना में। चाइना ने आईबुक और आईट्यून मूवी सर्विसेज वहाँ पे ब्लॉक कर दिया था, बिल्कुल पूरी तरह से बैन कर दिया गया था, राइट। उनका कहना था कि आपका जो इंक्रिप्शन टेक्नोलॉजी है उसका हमें एक्सेस मिलना चाहिए। एप्पल ने इसको देने से मना कर दिया। फाइनली क्या हुआ, iBook iTune movie services ban हो गया वहाँ पे, राइट। कोका कोला है, कोका कोला का एग्जांपल ले लीजिए, आपने बहुत लोगों ने इसके बारे में सुना भी होगा, इस केस के बारे में। <coughs> सॉरी, सो कोका कोला के ऊपर बहुत सारे कंट्री में पॉलिटिकल रिस्क की वजह से बिजनेस पे उनके असर पड़ा पड़ा है, राइट। वहाँ पे लोग बोलते थे कि बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए, उनके ऊपर लीगल एक्शन भी लिया गया, उनको बोला कि आप हमारे जो वाटर रिसोर्सेज है उसको वेस्ट कर रहे हो, सो इसका हमारे इन्वायरमेंट पे गलत इंपैक्ट पड़ रहा है। इनफैक्ट मेक्सिको में उनके ऊपर एक अलग से टैक्स लगाया गया था, जितने भी शुगर ड्रिंक्स थे उसके ऊपर एक अलग से टैक्स लगाया गया कि आप हमारे वाटर रिसोर्सेज को वेस्ट कर रहे हो अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, हम इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो मैक्सिको में उनके ऊपर एक टैक्स लगाया गया था अलग से। <clears throat> Nestle की बात करते हैं। मैं देखिए ये सब चीज़ें इसलिए बात कर रहा हूँ, वन सेकंड मैं इसको आ, पहले हटा दूँ। नेस्ले, नेस्ले की बात करते हैं। सो, नेस्ले भी 1970s में और 80s में बहुत सारे प्रॉब्लम फेस कर चुकी है। इसलिए जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज थे वहाँ पे गवर्नमेंट का इवन आम पब्लिक का भी ये एक आरोप था उनके ऊपर कि आप अपने प्रोडक्ट्स को बढ़ावा देने के लिए, कौन से प्रोडक्ट्स को, जो उनका इन्फेंट फार्मूला जो आ, बच्चों को खिलाने के पिलाने के लिए जो उनका मिल्क पाउडर आता था, अपने इन्फेंट फार्मूला के बिजनेस को बढ़ाने के लिए आप ब्रेस्ट फीडिंग को डिस्करेज कर रहे हो। तो ये एक बहुत बड़ा आरोप था उनके ऊपर, जिसकी वजह से उनको बहुत सारे कंट्रीज में बहुत इश्यूज झेलने पड़े, राइट। मैं एक मिनट इससे पहले हटा दूँ, राइट। अब एक दूसरा रिस्क है इकोनॉमिक रिस्क। इकोनॉमिक रिस्क क्या होता है? इकोनॉमिक रिस्क होता है जैसे एक्सचेंज रेट में फ्लक्चुएशन आया किसी कंट्री में, इन्फ्लेशन सडनली बहुत बढ़ गया। आप पाकिस्तान की बात ले लीजिए, वेनेजुएला की बात ले लीजिए, अभी सूडान का केस ले लीजिए, वहाँ भी इकोनॉमिक क्राइसिस है अभी बहुत जबरदस्त, राइट। किसी कंट्री में सडनली इंटरेस्ट रेट की पॉलिसी चेंज हो गई, इसकी वजह से क्या होगा, आपको एक इकोनॉमिक रिस्क झेलना पड़ सकता है। क्या करते हैं इसके लिए? हेजिंग करते हैं। हेजिंग एक ऐसा पॉपुलर टर्म है और बहुत ही आ, मैं बोलूँगा एक बहुत सारे लोगों के लिए कंफ्यूजिंग टर्म्स है, क्योंकि इसके बारे में क्लैरिटी नहीं है बहुत से लोगों को। तो हम हेजिंग के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, क्या होती है हेजिंग, किस किस तरह के हेजिंग होते हैं, क्या करते हैं। मैंने जस्ट आपके रेफरेंस के लिए एक लिस्ट दे दिया है कि बेसिकली पांच तरह के हेजिंग होते हैं। इसके अलावा भी बहुत तरह के हेजिंग होते हैं, जो प्राइमरीली पांच तरह की हेजिंग जो बिजनेस में यूज की जाते हैं वो मैंने यहाँ पर लिस्ट आउट की है, राइट। मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ आपको। <clears throat> आ, अगर आप देख लीजिए, आपने किसी चीज़ का Export किया आज, राइट, एक थाउजेंड यूएस डॉलर का आज ट्वेंटी फिफ्थ मई 2023 को आपने कुछ Export किया। फॉर ईज ऑफ कैलकुलेशन मैं ये मान के चलता हूँ कि आज एक यूएस डॉलर जो है, सॉरी, सेवेंटी I N R जो है, मतलब इंडियन रुपीज I N R, वो एक यूएस डॉलर के बराबर है और आपको ये पैसा आना है आफ्टर सिक्स मंथ्स, राइट। तो आपको कितना आना चाहिए? Seventy thousand rupees. Easy calculation, seventy into thousand, आपको सेवेंटी थाउजेंड रुपीज आने चाहिए। अगर रुपी का रेट, रुपी का रेट उस समय चेंज हो जाता है डॉलर के मुकाबले, राइट, सपोज उस समय ये चेंज होके सिक्स मंथ्स के बाद sixty I N R equal to one US dollar हो जाता है, आपको कितने पैसे मिलेंगे? सिक्सटी थाउजेंड। तो दस हजार रुपए का आपका लॉस हो गया यहाँ पे। ये ऊपर भी जा सकता था, इनकेस अगर एटी रुपीज का एक डॉलर होता था तो आपको फायदा भी हो सकता था, राइट। तो जहाँ रिस्क है वहाँ पे पोटेंशियल बेनिफिट्स भी हो सकते हैं। <laughs> तो इस रिस्क, जब फायदे की बात हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं भाई, चलो आप सेवेंटी थाउजेंड नहीं आप एटी थाउजेंड हमें दे दो, मैं खुशी खुशी ले लूंगा। प्रॉब्लम कहाँ पे आती है, मैं सेवेंटी थाउजेंड एक्सपेक्ट कर रहा था, मैंने अपने बिजनेस में पैसा लगाया, आपको Export किया और आज आप मुझे दे रहे हो सिक्सटी थाउजेंड, तो हमें दस हजार रुपये का लॉस हो गया। इसके लिए हम हेजिंग करते हैं, राइट। तो बहुत तरह के हेजिंग होते हैं। आ, मैं इससे पहले वाइप कर दूं, राइट। अब देखिए लीगल रिस्क क्या हो सकता है। तो हमने पॉलिटिकल रिस्क की बात कर ली, इकोनॉमिक रिस्क की बात कर ली, आइए अब देखते हैं लीगल रिस्क क्या हो सकता है। Legal risk foreign legal system है, आप किसी फॉरेन कंट्री में काम कर रहे हो, वहां का लीगल सिस्टम आपको अगर प्रॉपरली समझ में नहीं आता है या आप उस तरीके से अपने बिजनेस को, अपने बिजनेस की स्ट्रैटेजी नहीं बना सकते हो, तो आपको ये रिस्क झेलना पड़ सकता है। अगर वहाँ के जो नियम कानून है वो आपको समझ में नहीं आ रहे हो, आप उनसे फैमिलियर नहीं हो, आप ऐसे ही बिजनेस करने चल दिए, तो आपको वहाँ पे लीगल इश्यूज झेलने पड़ सकते हैं, राइट। और क्या हो सकता है? <clears throat> Cultural risk, ये पहले भी हमने बात की है अपने पिछले वीडियो में जब हम मार्केट, international मार्केट सिलेक्शन की बात कर रहे थे। तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा है, मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है थोड़ा टाइम निकाल के आप जरूर देखें इस वीडियो को, बहुत अच्छा बैकग्राउंड मिलेगा आपको और बहुत अच्छी जानकारी भी मिलेगी। तो कल्चरल रिस्क बहुत बड़ा रिस्क होता है। किसी भी कंट्री में जो सिटीजन्स होते हैं उनको अपना कल्चर बहुत प्यारा होता है। अगर आपने उनके कल्चर को नहीं समझा, अगर आपने उनके कल्चर को रिस्पेक्ट नहीं दिया, उसके हिसाब से अपनी बिजनेस पॉलिसी नहीं बनाई, आपको बहुत बड़ा रिस्क झेलना पड़ सकता है, राइट। मैकडोनल्ड का क्या हाल हुआ था इंडिया में?
मैकडोनल्ड जब इंडिया में आई थी तो बेसिकली प्राइमरीली इंडिया क्या है, एक वेजिटेरियन कंट्री है, राइट। हालाँकि अब ट्रेंड चेंज हो रहा है, बट प्राइमरीली इंडिया एक वेजिटेरियन कंट्री है। तो मैकडोनल्ड को जब उन्होंने नॉन वेज फूड यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया था तो उनके बिजनेस को बड़ा नुकसान हो रहा था। फाइनली उन्होंने अपने जो मेन्यू थे, अपने जो रेसिपी थे उसको चेंज किया और बहुत सारे वेज डिशेज भी उन्होंने इंट्रोड्यूस किए, राइट। <clears throat> एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं कल्चरल रिस्क का। आप, आप में से किस किन्हीं ने भी अगर यूएस की कंपनी में काम किया हो <clears throat> या किसी यूरोपियन कंपनी में काम किया हो तो आपने एक चीज़ ध्यान दिया होगा, वो लोग टाइम के बड़े पंक्चुअल होते हैं। अगर मीटिंग 9:30 को स्टार्ट होनी है तो शार्प 9:30 को उनकी मीटिंग स्टार्ट हो जाएगी और वो लोग वहाँ पे टाइम पे पहुँच जाएँगे। हमारे यहाँ इंडिया में ये एक थोड़ा सा इशू है, मैं इसे अप्रिशिएट नहीं करता हूँ, but yes it's a part of our culture. अगर 9:30 हो, हम 9:40 को भी आ सकते हैं, 9:45 को भी आ सकते हैं, 10 बजे भी आ सकते हैं, हमारी मर्जी। हालाँकि अब ट्रेंड धीरे धीरे चेंज हो रहा है, बट अभी भी है, इस चीज़ को आप महसूस कर सकते हो। जापान में आप देख लो, अगर वहाँ ट्रेन, ट्रेन पहले तो वहाँ लेट होना बहुत ही एक्सेप्शनल केस होता है। कभी वैसा आ, मौसम में खराबी आ गई या कुछ बहुत बड़ा इशू आ गया, ट्रैक में कुछ इशू आ गई, तो बात अलग है। और उसके लिए भी पहले पैसेंजर्स को इन्फॉर्म कर दिया जाता है कि ये ट्रेन इतने समय से लेट है, आप इस समय तक एक्सपेक्ट कर सकते हो। एक्सेप्शनल केस में अगर थ्रेशोल्ड लिमिट के बाहर ट्रेन लेट हो जाती है तो इवन पैसेंजर्स को उसका हर्जाना दिया जाता है, गवर्नमेंट देती है, उसे कॉम्पेंसेट किया जाता है, राइट। <clears throat> टेबल मैनर्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हर एक कंट्री के टेबल मैनर्स अलग-अलग होते हैं, बहुत बहुत वेरिएशन होता है, बॉडी लैंग्वेज बहुत मायने रखता है, राइट। <clears throat> एटीट्यूड टुवर्ड्स वर्क की बात करते हैं आप। आ, कुछ कंट्रीज में लोग बड़े ही वर्कहोलिक होते हैं, वो मतलब ज़्यादा काम करेंगे, वो काम के बीच में डिस्टर्बेंस पसंद नहीं होता है। कुछ कंट्रीज में काम को लोग बड़ा कैजुअली लेते हैं। तो सपोज आप एक ऐसे कंट्री से जा रहे हैं, आप एक ऐसे कंट्री के बिजनेसमैन हैं जहाँ पे काम एक बहुत सीरियस अफेयर है, वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा काम करना पसंद करते हैं, और आप एक ऐसे कंट्री में बिजनेस लगाने जा रहे हैं जहाँ के लोग काम बड़े रिलैक्स मोड में करते हैं। अगर आपने वहाँ पे अपने तरीके से काम करना स्टार्ट किया, श्योर आपके बिजनेस को सेटबैक लगने वाला है, राइट। चलिए आगे देखते हैं ऑपरेशनल रिस्क क्या क्या हो सकता है, <clears throat> राइट। मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं आपको ऑपरेशनल रिस्क का। वॉक्सवैगन का केस याद होगा आपको। वॉक्सवैगन का 2015 में एक बहुत बड़ा स्कैंडल हुआ था, जब आ, उनको पता चला कि उनके डीजल कार में कुछ सॉफ्टवेयर लोगों ने लगा दिया था, राइट, जो एमिशन टेस्ट को चीट करता था।
तो ये एक बहुत बड़ा झटका लगा था उनको और बहुत सारे कार्स उनको रिकॉल करने पड़े थे कंपनी में, right. Even even Nike, Nike को भी एक बहुत बड़ा स्कैंडल फेस करना पड़ा था uh, बहुत सारे डेवलप्ड कंट्रीज में, जब उन्होंने बोला था कि आप ऐसे कंट्रीज में शूज या अपने फुटवेयर मैन्युफैक्चर करा रहे हैं जहां पे लेबर लॉज सही नहीं है। सही नहीं है का मतलब वहां पे वर्किंग कंडीशन सही नहीं है लोगों का और बहुत लो वेजेस पे आप काम करवाते हो। तो वॉक्सवैगन, नाइके और आप एक और कंपनी मेरे दिमाग में आ रही है, सैमसंग। सैमसंग का एक मॉडल था गैलेक्सी सेवन, गैलेक्सी नोट सेवन, आप में से बहुत से लोगों ने उसको यूज भी किया होगा, गैलेक्सी नोट सेवन। तो इसमें बैटरी फटने की शिकायत आ रही थी और फायर कैच होने की शिकायत आ रही थी, राइट। बैटरी एक्सप्लोड होता था इसका और इसमें बहुत सारे मोबाइल्स में, इनके बहुत सारे स्मार्टफोन्स में फायर लग जाता था, आग लग जाती थी, ठीक है। तो फाइनली जब इनको पता चला कि इशू क्यों हो रहा है, इसके ऊपर बहुत सारे रूट कॉज एनालिसिस किए गए, पता चला कि जिस वेंडर ने बैटरी सप्लाई किया था प्रॉब्लम वहां से आ रही थी, राइट। तो इस तरह के इश्यूज आते हैं, आपको इन सब चीज में बहुत अलर्ट रहने की जरूरत है अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, राइट। अब देखते हैं कॉम्पिटिटिव रिस्क क्या हो सकता है। तो जब हम इंपोर्ट Export के बारे में अपने पुराने वीडियोस में बात कर रहे थे तो मैंने एक चीज बताया था आपको कि कुछ कंट्रीज बड़े फ्रेंडली होते हैं दूसरे कंट्रीज के कंपनीज को अपने यहाँ बुलाने के लिए, या बड़े बिजनेस फ्रेंडली होते हैं। उनके यहाँ जो इन्वायरमेंट होता है बिजनेस करने का <clears throat> वो बड़ा अच्छा होता है। कुछ कंट्रीज डिस्करेज करते हैं कि दूसरे कंट्रीज के कंपनीज हमारे यहाँ आकर बिजनेस ना कर सकें, राइट। तो अगर इस तरह का एक <clears throat> कॉम्पिटिटिव माहौल तैयार कर दिया जाए, जो अनहेल्दी कॉम्पिटिटिव माहौल मैं बोलता हूं, तो कंपनीज को अपनी स्ट्रैटेजी भी उसी हिसाब से बनानी चाहिए। अदरवाइज आपका मार्केट शेयर, आपके प्रॉफिट, इवन आपके कंप्लीट बिजनेस से बहुत असर पड़ सकता है और आप एक फेलियर की तरफ जा सकते हैं, right. <clears throat> Sorry, I got some throat infection. अगर कभी आपको टाइम मिले तो एक साइट है ग्लोबल करप्शन इंडेक्स के लिए, आप इसे जरूर विजिट कीजिए। मैंने नीचे में लिख दिया है, पता नहीं ये लिंक काम करेगा नहीं, मैं चाहूँगा, मैं कोशिश करूँगा अपने चैनल के नीचे ये लिंक भी आपको दे दूं। इस लिंक को आप जरूर एक बार विजिट करें, आपको पता चलेगा ग्लोबल करप्शन इंडेक्स में कौन सी कंट्री आगे है, कौन सी कंट्री पीछे है, राइट। ये एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है आपके बिजनेस के सक्सेस या फेलियर के लिए, ओके। आइए नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है रेपुटेशन। नेक्स्ट जो रिस्क का काइंड है that is reputation risk. Reputation risk क्या हो सकता है?
आप किसी दूसरे कंट्री में बिजनेस कर रहे हैं, आपका इमेज कैसा बन रहा है वहाँ पे, आपका, आपकी रेपुटेशन कैसी है, आप लोगों के मन में जो परसेप्शन क्रिएट कर रहे हैं वो कैसा क्रिएट कर रहे हैं, राइट। जैसे मैंने नेस्ले का केस बताया, सो बहुत सारे डेवलपिंग कंट्रीज में सेवेंटीज एटीज में नेस्ले को बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी अपने इन्फेंट फार्मूला को लेके, राइट। <laughs> उबर को भी इस तरह का केस फेस करना पड़ा था जब लोगों ने बोला था कि नहीं, आ, आपके जो बिजनेस प्रैक्टिसेस हैं, आपके जो कॉर्पोरेट कल्चर है वो सही नहीं है, और इसमें बहुत सारे सेक्सुअल हैरासमेंट और डिस्क्रिमिनेशन के केसेस लोगों ने बताए थे कि उबर में ऐसा चल रहा है, ड्राइवर्स का प्रॉपर बैकग्राउंड वेरिफिकेशन नहीं होता था, राइट। तो इस तरह की रेपुटेशन जब आपकी बन जाती है तो आपके बिजनेस पर डेफिनेटली असर पड़ता है। आप एक बड़ा आ, आ, मैं बोलूँगा एक आ, बहुत फेमस केस है इसके पीछे, 2016 में जब यूएस में इलेक्शन हुआ था तो आपको याद होगा फेसबुक के ऊपर एलिगेशन लगा था कि उन्होंने जो डाटा था वो शेयर किए थे Cambridge Analytica, Cambridge Analytica company से, कैम्ब्रिज वालों से उन्होंने अपने डाटा शेयर किए थे, राइट, और उसका भयानक मिसयूज हुआ था, ऐसा उनके ऊपर आरोप लगा था। कितनी बात सही है कितनी गलत है ये तो हम नहीं बता सकते, बट ये एक स्टोरी है जो काफ़ी पॉपुलर हुई थी उस समय, तो इससे फेसबुक के रेपुटेशन पे काफ़ी असर पड़ा था। एक बड़ा रिस्क होता है इन्वायरमेंटल रिस्क, खासकर उन कंपनियों को जो ऐसे बिजनेस में इन्वॉल्व होते हैं जिसमें पॉल्यूशन, जो पॉल्यूशन ज़्यादा क्रिएट करती हैं, जो इन्वायरमेंट को ज़्यादा पॉल्यूट करती हैं, राइट। एक्सॉन मोबिल का केस देख लीजिए। एक्सॉन मोबिल में अलास्का में एक बहुत बड़ा इन्वायरमेंटल डिजास्टर हुआ था 1989 में ऑयल स्पिलेज का, तो वहाँ उस कंपनी के रेपुटेशन पे बहुत बड़ा झटका लगा था इस रिस्क की वजह से, right. Shell company, Shell company किस चीज़ के फील्ड में है? ऑयल एंड गैस Operations में है, राइट। तो उनके ऊपर ही बड़ा रिस्क है कि उनके ऊपर कई बार एलिगेशन लग चुके हैं ऑयल स्पिलेज के, लीकेज के, गैस फ्लेयरिंग के, लोकल वाटर सोर्सेज जो हैं उनके, उनको पॉल्यूट करने के, बहुत सारे इनके ऊपर एलिगेशन लग चुके हैं। मैकडोनाल्ड के ऊपर केस लग चुके हैं, बहुत सारे आरोप लगे हैं इनके ऊपर सिंगल यूज प्लास्टिक यूज करने का, राइट। तो ये सब जो केसेस हैं ये हाईलाइट करते हैं कि इन्वायरमेंटल Risk Management कितना इंपॉर्टेंट होता है international business के केस में। सो आप जब भी कहीं फॉरेन कंट्री बिजनेस करने जा रहे हैं तो वहाँ के रेगुलेटरी इन्वायरमेंट को जरूर स्टडी करें, बिल्कुल डिटेल में स्टडी करें, थर्ड पार्टी से हेल्प लें, जो उनके कंसल्टेंट हैं उनसे मिलें और पूरी तैयारी के साथ, पूरे Risk Management के साथ आप फील्ड में उतरें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, बहुत बड़ा चांस है फाइनेंशियल लॉस का, आपकी रेपुटेशनल डैमेज का, लीगल लायबिलिटीज का। तो बेटर यह है कि थोड़ा इन्वेस्ट कर लिया जाए Risk Management में, राइट।
क्या कर सकते हैं हम? तो मैंने पहले ही बोला, थॉरो रिसर्च करके उतरिए आप, ठीक है। जो भी political, economic, legal, cultural, operational risk हो सकते हैं उसका प्रॉपर एनालिसिस कीजिए। वहाँ पे कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप कैसा है, आप कॉम्पीट कर सकते हैं या नहीं, कंट्री की कंट्री की जो पॉलिसी है वो आपके फेवर में है या एक बहुत होस्टाइल पॉलिसी है कंट्री की, तो उसके हिसाब से आप अपनी स्ट्रेटजी बनाइए। आपकी जो पार्टनर्स हैं, जो सप्लायर्स हैं, वो कैसे हैं, उनसे आपको सपोर्ट मिलेगा बिजनेस में या नहीं, इस चीज़ को आप जरूर एनालाइज कीजिए और कोशिश कीजिए कि उन पार्टनर्स से, उन सप्लायर्स के साथ बिजनेस करें जिनका रेपुटेशन अच्छा हो, राइट। ड्यू डिलीजेंस जरूर करना है। ड्यू डिलीजेंस क्या होता है, ये टर्म बड़ा फ्रिक्वेंटली आता है ड्यू डिलीजेंस, राइट। मैं इसकी बात कर रहा हूं, ये सॉरी ये ड्यू डिलीजेंस की, राइट। <clears throat> ये बहुत फ्रीक्वेंटली आता है टर्म कि ड्यू डिलीजेंस होता क्या है। सो ड्यू डिलीजेंस एक सिंपल सिंपल नहीं बट बड़ा डिटेल्ड प्रोसेस होता है जहां पे हम इन्वेस्टिगेट करते हैं डिफरेंट इंफॉर्मेशंस के बारे में। किसके बारे में? किसी पर्टिकुलर बिजनेस या किसी भी इंडिविजुअल के बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन लगाते हैं, निकालते हैं, राइट। उनके साथ कोई भी ट्रांजैक्शन करने से पहले, कोई भी एग्रीमेंट करने से पहले उनके बारे में थॉरो इन्फॉर्मेशन निकालते हैं। इसमें हम पूरा पूरी ऑडिटिंग करा सकते हैं, क्या क्या पोटेंशियल रिस्क हो सकते हैं, क्या इश्यूज हो सकते हैं, वो हमारे बिजनेस पे कैसा इंपैक्ट करेंगे, उसके बारे में एनालिसिस करते हैं, राइट। <clears throat> तो जितने भी रेलिवेंट इंफॉर्मेशन होते हैं उसको हम स्टडी करते हैं, उसको डिस्क्लोज किया जाता है, उसमें उनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखते हैं, उनके जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं उसकी स्टडी करते हैं, <clears throat> बैकग्राउंड वेरिफिकेशन करते हैं, मार्केट ट्रेंड्स देखते हैं, वहाँ के जो जितने भी कॉम्पिटिटिव फोर्सेस होते हैं जो हमने पहले भी बात किया उसको एग्जामिन करते हैं, रेगुलेटरी या लीगल इश्यूज क्या हो सकते हैं उसको एग्जामिन कर सकते हैं। तो ये बहुत डिपेंड करता है कि आप किस तरह का बिजनेस करने जा करने जा रहे हैं, उसके हिसाब से हम ड्यू डिलीजेंस करते हैं वहाँ पे, ओके। <clears throat> जो भी आपके सप्लायर्स हैं, जो भी आपके वेंडर्स हैं, जो कस्टमर्स हैं, उनके साथ आप बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बिल्ड करें। ये रिस्क मिटिगेशन के लिए बड़ा जरूरी होता है। कम्युनिकेशन बिल्कुल क्लियर रखें, राइट। जो भी प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर प्रॉपर कोलैबोरेट करें आप उनके साथ, प्रॉपर इंफॉर्मेशन शेयर करें आप उनके साथ, ओके। आ, उनको प्रॉपर सपोर्ट दें आप जहां भी उनको ज़रूरत हो। अदरवाइज अगर वहीं से आपको झटका लगना शुरू हो गया तो संभालना मुश्किल हो जाएगा, ओके। <clears throat> Supply chain management का बड़ा रोल होता है रिस्क मिटिगेशन में। क्या रोल हो सकता है आप बताइए, थोड़ा सोचिए। अगर हमें इन्वेंट्री लेवल मैनेज नहीं कर पा रहे हैं सप्लायर के साथ में, राइट, अगर हम क्वालिटी कंट्रोल नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, अगर हम कॉस्ट इफेक्टिव प्रोडक्शन प्रोसेस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, ये सब चीज़ें रिस्क क्रिएट करेगी आने वाले फ्यूचर में। तो इन सब के लिए हमारे पास कंटिजेंसी प्लान बिल्कुल होनी चाहिए। अगर आपके पास प्रॉपर लॉजिस्टिक सॉल्यूशन नहीं है, राइट, अगर आपके पास उस कंट्री के हिसाब से, वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से, किसी कंट्री में रोड ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी अच्छी हो सकती है, कहीं पे इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी अच्छी हो सकती है, उसके हिसाब से आपको अपना लॉजिस्टिक प्लान करना पड़ेगा, आपकी Supply Chain की पॉलिसी मेंटेन करनी पड़ेगी, बनानी पड़ेगी, राइट। तो अगर इन, इन सब चीज़ों के लिए आपके पास कंटीजेंसी प्लान है, प्रॉपरली प्लेस्ड है, तो आप इस रिस्क को मैनेज कर सकते हैं। और क्या हो सकता है? तो पॉलिटिकल रिस्क के अगेंस्ट में हम इंश्योरेंस ले सकते हैं, नेचुरल डिजास्टर्स जो होते हैं उसके अगेंस्ट में हम आ, उसको इंडेमनीफाई कर सकते हैं, इंश्योरेंस ले सकते हैं। Supply Chain डिसरप्शंस की वजह से जो, जो इशू आते हैं उसके लिए हम इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं। मैं ट्रांजिट पॉलिसी होता है, मैराइन इंश्योरेंस पॉलिसी होता है, हेजिंग स्ट्रैटेजी ले सकते हैं हम करेंसी रिस्क के अगेंस्ट में, जो हमने हेजिंग की बात की थी कुछ देर पहले, राइट। तो ये सब रिस्क मिटिगेशन के स्ट्रैटेजीज हैं। जो भी लोकल लॉज एंड रेगुलेशंस हैं उसका नॉलेज, उसका अवेयरनेस बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। जो भी लाइसेंस की ज़रूरत है वहाँ पे, जो परमिट चाहिए हमें, जो लेबर लॉज के लिए जो हमें लाइसेंस या परमिट चाहिए, टैक्सेशन से रिलेटेड जो भी कंप्लायंस इशू है वो नहीं आने चाहिए। आईपीआर का वहाँ पे क्या है लॉ, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के लिए वहाँ पे लॉज क्या है, उसकी प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए हमें और उसके हिसाब से ही हमें अपनी स्ट्रेटजी बनानी चाहिए, राइट। कल्चरल सेंसिटिविटी हमने पहले ही बात की थी, वहाँ का लोकल कल्चर, किसी भी कंट्री का, किसी भी लोकेशन का लोकल कल्चर का नॉलेज होना बड़ा जरूरी होता है। उसके हिसाब से अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजी बनाई, अपनी एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटजीज बनाइए, राइट। मैंने पहले ही बात किया था, किसी पर्टिकुलर कंट्री में कोई एक कलर को अच्छा नहीं मानते हैं, किसी एक नंबर को अच्छा नहीं मानते हैं, कोई एक पर्टिकुलर वर्ड होता है जो अच्छा साउंड नहीं करता है। आपकी कंट्री में हो सकता है बड़ा अच्छा साउंड करता हो, दूसरे कंट्री में उसका मीनिंग कुछ और निकलता हो। तो इन सब चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा स्टडी की जरूरत होती है और आपको बहुत संभल के आगे बढ़ना चाहिए इसमें, राइट। कम्युनिकेशन का बड़ा रोल होता है। अगर आपके जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, आपके सप्लायर्स हैं, आपके वेंडर्स हैं, आपके कस्टमर्स हैं, आपके गवर्नमेंट पार्टनर्स हैं, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के पार्टनर्स हैं, उनके साथ प्रॉपर कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी होती है, राइट। आप जो लोकल लैंग्वेज होते हैं उसको ज़रूर यूज़ कीजिए। चाहिए कि आप लोकल लैंग्वेज ज़रूर सीखें। जो वहाँ के कल्चरल नुएंसेस होते हैं कम्युनिकेशन, जो मैं पहले भी रेफर कर चुका हूँ, प्रॉपर मीनिंग जानना बहुत ज़रूरी है। कोई पर्टिकुलर वर्ड जो आपके लिए बहुत अच्छा साउंड करता हो, आपके जहाँ पे आप बिजनेस करें दूसरी कंट्री में, वहाँ पे उसका मीनिंग बिल्कुल उल्टा हो सकता है और आपको उसके परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं, राइट। ह्यूमन कैपिटल में जरूर इन्वेस्ट करें, अच्छा टैलेंट हायर करें, जो नॉलेजेबल वर्कफोर्स हो उसको हायर करें, ट्रेनिंग के प्रॉपर अरेंजमेंट करें और एम्प्लॉयज़ डेवलपमेंट के लिए टाइम टू टाइम जरूर प्रोग्राम डेवलपमेंट प्रोग्राम बनाते हैं, राइट। सो ये सब कुछ <clears throat> रिस्क मिटिगेशन स्ट्रैटेजीज होते हैं। सो, आज के लिए मैं यहीं पे स्टॉप करूंगा। टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको सजेस्ट करूंगा इसके बारे में जहां से भी आपको दूसरे रिसोर्सेज से भी अगर आपको आ, कुछ नॉलेज मिलता है आप ज़रूर गेन कीजिए, ठीक है। और मैं ही बोलूँगा keep learning, keep growing, keep shining wherever you are. So thank you, thank you very much. जय हिंद।